नमस्कार दोस्तों मैं विजय सेनी आपका मामल बाउंस है में फिर से स्वागत करता हूँ दोस्तों आज मैं मेरे गार्डन के कुछ फ्रूटिंग ब्लांट्स आपको दिखाऊंगा जिन पर जो फ्रूट्स है वो आ रहे हैं और इन फ्रूट प्लांट को ग्रो करना इजी है इनके पर मैं पहले वीडियो बना चुका हूँ इस बार मैं आपको कुछ टिप्स भी दोगा कि इन पर फ्रूटिंग कैसे आएगी कोई भी फ्रूटिंग प्लांट हो उसको अगर आप नूट्रिंस अच्छे से नहीं देंगे तो उसमें जो फ्रूटिंग है वो भी अच्छे से नहीं होगी खासकर जब आप पोट्स के अंदर इनको लगाते हैं तब तो चलिए मैं आपको मेरे फ्रूटिंग के प्लांट दिखाता हूँ जिनमें फ्रूटिंग स्टार्ट हो चुकी है वैसे तो मेरे पास और भी काफी फ्रूटिंग प्लांट है लेकिन मैं आपको सिर्फ वो दिखाऊंगा जिन इस टाइम पर फ्रूटिंग स्टार्ट हो चुकी है नमबर एक चिकू देखें चिकू पर आपको दिख रहा होगा यहां पर फ्लोरिंग स्टार्ट हो गई है यहां पर आप देख सकते हैं फ्लोरिंग स्टार्ट हो गई है ले जो है इसमें नीमखली कंपोस्ट और जो बॉन मील है उसका जो मिक्षर वो दिया था साथ में कुछ डीएपी खाद भी दिया था आप देख सकते हैं जो फ्रूट से वो काफी अच्छे से यानि के रुके भी है और जो इनकी साइज है वह बढ़ती जा रही है यह देखिए ज जेख सरीर से जो है खाद अच्छे से दूँआ खाद देने का चीक उपर ब्यूट अच्छा एफैक्ट मुझे देखने को मिले हैं मैंने इसमें दो बार बार आपको बताया और मैंने वीडियो में आपको देखाई था कि किस तरह से मैं इसमें खाद एड की थी यह है लेकिन अनार में प्रोलम क्या आती है जो फ्रूटिंग है जो इसके फूल हो गिर जाते हैं तो इसके कुछ रिजण हो सकते हैं मैंने लाकई एक वीडियो में आपको बताए भी था कि इसके कुछ रीजिन तो जो होते हैं जैसे कि पॉलिनेशन ना होने के विज़े से ज्यादा पाने जैने के विज़ेसे भी ऐसा हो जाता है लेकिन एक और जो न्यूट्रियंस का मैंने आपको प्लांट को तो उसका इफेक्ट मैं आप दिखाता हूं यह जो प्लांट आपको दिख रहे हैं इसे में देखिए बहुत सारी फ्लौरिंग हुई थी लेकिन रुखी नहीं सिर्फ एक दो प्लांट इस पे जो फूर्ट है वो रुखिये हैं बाकि नहीं रुखिए अम आपको मेरा दूसरा अनार का प्लांट दिख य होई तो देखिए इसके अंदर है ताकि कर्षा ना देख सके और ना इनको कार्ट सके वोक। यहांसे इ cauliflower देowan तो सारे अoque जो है काफी अच्छे से बने हुए है है और देखे यहां पर धे उपर देखे न रह तो डे आपको यहां पर इस तरह से लाइनिंग दीखे होगी यहां से गुड़ाई करके मैंने इसमें दो बार जो है वर्मी कंपोस्ट और जो बॉन मील नीम खली इस तरह की चीज़े के साथ जो डीएपी वो मिक्स करके डाला था तो उससे काफी अच्छा जल्ल मिला साथ ही एक यूटेंस नहीं जा पता तो इनको मैं तोड़ता रहता हूं जब भी एक ग्रो करती है आप हाथ से इनको इस तरह से तोड़ सकते हैं इस प्लांट की जो फूटिंग है वो काफी अच्छी है इसमें जो जो आम काठ जो बोलते हैं यह बीज के इसके अंदे जो बीज होता है वो कम होता है इसमें रस जादा होता है तो काफी अच्छी वराइटी है अनार की बागी इसकी अपडेट में आपको इंस्टागराम पे देता रहूंगा जैसे फूटिंग जो पके एंगे तब तो आप इंस्टागराम पे हमें फूलो कर सकते ममल बहुं साई नाम से यहां पर मखिया मंदू मक्हिया मूट कर दोर आए करन गूंद था इस अचे मेदध में सब्सक्राइब है यह पर चपक जाएगे और जैसे ही स्टिगमा पर जाती है तो वहां पर पूरी हो जाती है और जो फ्रूट है वह बनना शुरू हो जाता है चली मैं आपको दिखाता हूं किस तरह से जब इस तरह से परकिरिया पूरी हो जाएगी पॉलिनेशन के परकिर्या पूरी होने के बाद देखिए इस तरह से जो फ्रूटिंग है वो बन जाएगी इसके अंदर जो पॉलिनेशन है वो कम्पलीट हो चुका है इस तरह से यहां से दीरी-दीरी मोटा होना लगेगा और जो अमरूद है वो बनने स्टार्ट हो जाएगे इसलिए गाडनेरिया में जो फ्रूटिंग होती वो अच्छी होती है जब कि छत पर एक या दो प्लांट लगाते हैं तो वहाँ पे की है पॉलिनेशनन अच्छी ना होँरे के इतना अच्छी Inlay यह देखिए यह हमारा अम्रूद का एक प्लांट है जो हमने ग्राफ्टिंग करके त्यार किया था यह बहुत ही बैस्ट है मेरे गाड़न रिया में सबसे बैस्ट प्लांट पूंजा भी तक यह लेगा क्योंकि हमने खुद ग्राफ्ट किया था और इसका रजल्ट आप देख लिए और प्लांट इसको इसको सपोट भी देनी होगी दो हम स्फोटे से प्लांट पर लगे शायद मैं फरवरे में लेका था और इसमें फ्रूटिंग आप देख सकते हैं दोस्तों अगला हमारा प्लांट है वह चेरी का यह प्लांट भी एक साल होने वाला इसको लेकिन इसमें इस बार फ्लोरिंग हुई थी लेकिन यहां पर ज्यादा पानी आने के विए से आते हैं यह देखिए इस तरह के फूल है इसके आपको यहां पर दिख रहा होगा यह इसका फूल है और फूल खिलने से पहले जो बार्ड है वो कुछ इस तरह कर रहता है और एक दो फ्रूटिंग भी इस पर बनी हुग है मैं आपको दिखाता हूं यहां पर आप अगूर को गुच्छे हैं काफी बड़े होने लगे है इस वार जो अगूर की फूटिंग है काफी अच्छे से होरी है अंगूर को ग्रो करना इजी है अंगूर की अगर अछे से पुर्णिंग करेंगे तो इसका रजल्ट काफी अच्छा देखने को आपको मिलेगा अंगूर जो आप लगाएं तो तो seedless वाले अंगूर लगा हैं यह जो है, seed वाले हैं, यह मैंने air layering से त्यार किया था, लेकिन इस पर भी जो fruiting है, इस बार बहुत सारी हुई है, तो अंगूर जो है, अंगूर की wine भी आप लगा सकते हैं, इसको port में भी लगा सकते हैं, port में भी आसानी से ग्रो कर जाती है, अब इनका जो कॉलर है वो ग्रीन है यह ब्लैक होंगे क्योंकि ब्लैक रंके हैं तो इसके अपडेट भी मैं आपको दिखाता रहूंगा आप इंस्टागराम पर जुड़े रहिए तो यह कुछ फ्रूटिंग प्लांट है जो मेरे गर की तरफ अगर हम जाएं तो गर पे मेरे आंगर में एक जो सैसूत का ट्री है जिस पर सैसूत लगे हुए है हलाएं कि अभी उसके फ्रूटिंग का एंड है वो गिर चुके हैं लेकिन अभी भी काफी फ्रूटिंग उसके बची हुई है तो यह कुछ फ्रूटिंग प्लांट है जिस पर इस टाइम पर फ्रूटिंग स्टार्ट हो चुकी है इन सबी फ्रूटिंग ब्लांट से रिलेटेड वीडियो में डाल चुका हूँ कि इनकी केर कैसे करनी होती है स्पैसल बाकि आपके कोई क्वेर है तो आप कमेंट करके पूछ सकते है आपके गाड़नेरिया में अभी कौन से फ्रूटिंग ब्लांट पर फ्रूटिंग स्टार्ट हो चुकी है मुझे कमेंट करके जरूर बताएगा होप आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो चल लगे तो लाइक और शेट जरूर कीजिए अगरे चैनल पर नई है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए मिलते हैं कि नई वीडियो को साथ तब तक अपना और अपने माता पिता का ख्याल रखेगा शुक्रिया